बच्चों, आज हम लोग क्लास थर्ड का फोर्थ चैप्टर The Basket पढ़ेंगे। The Basket, basket मतलब डलिया। डलिया जिसको कि हम डोलची भी कहते हैं, और डोलची का यूज़ या डोलची का प्रयोग हम लोग करते हैं घर में फल और सब्जियां रखने के लिए। पापा जो भी फल और सब्जी खरीद के लाते हैं तो हम लोग उसको कहाँ रखते हैं? डलिया में रखते हैं, बास्केट में रखते हैं। तो चलिए आज हम लोग स्टोरी पढ़ते हैं। ये दो बच्चों की स्टोरी है, एक लड़की है उसका नाम है रितु और ये है लड़का उसका नाम है रवि। दोनों लोग मिलते हैं और मिलके क्या बातें करते हैं, आइए चलिए हम लोग पढ़ते हैं। Ritu, hello Ravi, how are you. Ritu Ravi से जब मिलती है तो बोलती है hello Ravi, how are you मतलब तुम कैसे हो। यू मतलब तुम, हाउ मतलब कैसे, और इसको हम लोग बोलते हैं जब how are you मतलब तुम कैसे हो। रवि, फाइन, फाइन मतलब अच्छा होना, मतलब जैसे जब हमको कोई पूछता है कि तुम कैसे हो तो हम क्या बोलेंगे? फाइन, फाइन मतलब अच्छा। तो रवि ने कहा अच्छा हूँ, थैंक यू, थैंक यू मतलब धन्यवाद। Ritu, what is you in your hand. Ritu ने इससे पूछा रवि से कि तुम्हारे, योर मतलब तुम्हारे, हैंड, हैंड मतलब हाथ में, व्हाट इज मतलब क्या है, तुम्हारे हाथ में क्या है। रितु ने किससे पूछा? रवि से पूछा। रवि, अ वेजिटेबल बास्केट। तो रवि ने क्या कहा, उसके हाथ में क्या है? अ, अ मतलब एक, वेजिटेबल मतलब सब्जी की, बास्केट मतलब डलिया। तो रवि ने कहा मेरे हाथ में एक सब्जी की डलिया है। Ritu, is that your basket. उसने पूछा क्या, इज मतलब क्या, ये तुम्हारी बास्केट है, क्या ये तुम्हारी बास्केट है। उस रितु ने पूछा, उससे पूछा कि ये तुम्हारे हाथ में क्या है, तो उसने कहा ये सब्जी की बास्केट है। तो रितु ने पूछा क्या ये बास्केट तुम्हारी है। रवि, यस, यस मतलब हाँ, it is my basket. It मतलब ये मेरी, माई मतलब मेरी, बास्केट है, ये मेरी बास्केट है मतलब ये मेरी डलिया है। Ritu, what is in the basket. तो रितु ने फिर से पूछा अच्छा ये बताओ कि इस बास्केट में क्या क्या रखा है। व्हाट इज मतलब क्या है, इन द में, बास्केट में, इस बास्केट में क्या क्या रखा है। Ravi, there are fruits and vegetables in the basket. तो रवि ने कहा मेरी बास्केट में फ्रूट्स हैं और वेजिटेबल्स हैं। फ्रूट्स मतलब फल, वेजिटेबल्स मतलब सब्जियां। तो उसकी बास्केट में क्या क्या है ये देखिए आप, यहाँ फल रखा है, ये एप्पल है और, और, और बहुत सारे एप्पल्स दिख रहे हैं इसमें। ये देखिए यहाँ बनाना दिख रहा है, यहाँ ग्रे वो ग्रेप्स है, ग्रेप्स मतलब अंगूर है। और सब्जियों में ये देखिए यहाँ ब्रिंजल दिख रहा है, ब्रिंजल मतलब बैगन दिख रहा है। यहाँ बीच में आलू रखा है, ये खीरा रखा है यहाँ। तो यहाँ बहुत सारे इसमें फल और सब्जी हैं। तो उसने क्या कहा, there are fruits and vegetables in the basket. मतलब मेरी बास्केट में क्या क्या चीज़ें हैं, फल और वेजिटेबल्स हैं। Ritu, which fruits and vegetables are there in the basket. तो रितु ने कहा विच फ्रूट मतलब कौन से फ्रूट्स हैं और कौन सी सब्जियां हैं तुम्हारी बास्केट में। उसने कहा, जब इसने कहा मेरे बास्केट में फल और सब्जियां हैं, तो रितु ने कहा अच्छा तुम्हारी बास्केट में कौन कौन से फ्रूट्स, फ्रूट्स मतलब फल और वेजिटेबल्स मतलब सब्जियां हैं। Ravi, apples, tomatoes, grapes, peas, bananas and brinjal. तो उसने कौन कौन सी चीज़ें बताई, मेरी बास्केट में एप्पल है, टमा-, टमाटो है, ग्रेप्स है, पीज है, बनाना है एंड ब्रिंजल, और ब्रिंजल भी है। तो उसने कहा मेरी बास्केट में ये ये चीज़ें हैं जिसमें देखो ये एप्पल जो है ये फ्रूट है, ये फल है। और क्या फल है, ये ग्रेप्स, ये भी फ्रूट है, बनाना ये भी फ्रूट है, बनाना मतलब केला, ये भी फ्रूट है। और वेजिटेबल्स क्या क्या है, ये टोमेटो वेजिटेबल है, टोमेटो मतलब टमाटर, पीस मतलब मटर और ब्रिंजल मतलब बैगन। तो ये तीन चीज़ क्या है, सब्जी है और एप्पल, ग्रेप्स और बनाना फल है। तो उसकी बास्केट में ये सारा सामान था। अब इस एप्पल जो इस फ्रूट बास्केट में फल थे और सब्जियां थी, उसी को यहाँ हमको अलग-अलग करके लिखना है, ये आप लोगों को ध्यान देना है। यहाँ फ्रूट बास्केट है तो फ्रूट में क्या-क्या फ्रूट था, हमें एप्पल था तो यहाँ हम एप्पल लिख देंगे। और वेजिटेबल बास्केट में क्या था, यहाँ पे टोमेटो था तो यहाँ हम टोमेटोज लिख देंगे। ठीक है, तो ऐसे ही आपको काम करना है, इसमें से छांटते जाइएगा, यहाँ लिखते जाइएगा। तो ये हो गया हमारा पूरा काम आज का। बास्केट, बास्केट में क्या क्या था, फ्रूट और वेजिटेबल्स थे। और आज हमने आपको क्लास में, आज हमने आपको जो काम दिया है कॉपी में करने के लिए, उसमें भी हमने फ्रूट्स और वेजिटेबल्स के नेम ही दिए हैं। अपना व्हाट्सएप ग्रुप खोलिएगा आप लोग और उसमें देखिएगा आज की डेट में, आज की डेट यानी कि सेकेंड जनवरी 2021, आज की डेट में हमने ये काम दिया है जिसमें हमने फ्रूट्स के नाम लिखवाए हैं और वेजिटेबल्स के नाम लिखवाए हैं। कॉपी में देखिएगा और अपनी कॉपी में नोट डाउन करिएगा और ये चैप्टर समझने की कोशिश करिएगा। ओके बेटा।